अब बहुत ही दिग्गज सारे आईएएस लाइंड अप हैं। कोई गेस कर सकता है कि कौन वो नाम हो सकते हैं? क्योंकि देखिए सारे हमारे बीच में जो अब आगे गेस्ट लाइंड अप हैं वो यहाँ पर अब आने वाले हैं और ये एक बहुत ही दिग्गज आईएएस हैं और जो डिपार्टमेंट्स इनके पास हैं वो पूरी तरीके से आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं। मैं ज़ोरदार तालियों के बीच आप सभी के बीच में स्वागत करना चाहती हूँ पी Narahari जी का, जो कि आईएएस हैं और commissioner of industries and development है। मैं चाहूँगी कि आप लोग ज़ोरदार तालियों से IAS P Narahari जी का स्वागत करें और एक धमाकेदार सेशन जो है अब आपके सामने होने वाला है।
नमस्कार।
सर बहुत बहुत धन्यवाद सर।
एक माइक। नमस्कार सभी को। सबसे पहले मैं 24 News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh channel को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोगों के साथ इंटरेक्शन करने का मौका दिया है। मैं इस अवसर पर दो तीन चीज़ें ज़रूर बताना चाहूँगा। हमको अपने अपने जीवन में किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए और मुख्य तौर पर जब हम कॉलेज, स्कूल इस दौर से गुजरते रहते हैं, उस समय हमको सबसे ज़्यादा अगर किसी विषय वस्तु पे ध्यान देना है वो है हमारा व्यक्तित्व। कई लोग ये पूछते हैं कि मुझे आईएएस बनना है, मुझे कुछ और बनना है, उसके लिए मुझे क्या करना होगा। तो मैं हमेशा यही कहता हूं कि सही समय पर हमको हमेशा ध्यान देना है हमारे व्यक्तित्व निर्माण पे। मार्केट हमसे क्या चाहता है, मार्केट में जब हम जाएंगे, यानी मार्केट मतलब मैदान, फील्ड, बाहर जब हम स्कूल कॉलेज से निकलकर बाहर जाते हैं तो मार्केट हमसे क्या अपेक्षा रखता है। मार्केट हमसे यही मांगता है, अगर आपको सिविल सर्विस में जाना है, किसी रिसर्च में जाना है, एजुकेशन फील्ड में जाना है, आपको एमबीए में जाना है, मार्केटिंग, फाइनेंस, किसी भी फील्ड में जाना है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपका व्यक्तित्व कैसा है, आपका पर्सनैलिटी क्या उस पर्टिकुलर फील्ड के लिए बना है कि नहीं बना है। इसका मैं सिंपल एक अच्छा एग्जाम्पल देता हूं। आपने अगर पीवी सिंधु को देखा है जो बैडमिंटन खेलती है, आपने कर्णम मल्लेश्वरी को देखा है जो वेट लिफ्टिंग करती थी, आप इन दोनों को साइड में खड़ा करके देखिए कि क्या दोनों का पर्सनैलिटी एक जैसा है, यानी कि फिजिकल पर्सनैलिटी। एक बैडमिंटन खेलते हैं जिनके, जिस, जिनके लिए उनका बॉडी स्ट्रक्चर, उनके अंदर जो जो कैपेबिलिटीज हैं, यानी कि उनको शटल मारना है, दौड़ना है, आगे पीछे इतना फास्ट मूवमेंट करना है, इतना फुर्तीला होना है कि आप उनका बॉडी शेप देखेंगे बिल्कुल एकदम चीता जैसा होता है उनका बॉडी, है कि नहीं? आप कर्णम मल्लेश्वरी को देखेंगे, जो जिनको क्या करना है, उनको आना है, वेट उठाना है, उनको भागना दौड़ना नहीं है। उनका बॉडी का जो स्ट्रक्चर है, उनका जो बॉडी में जितना मास होना चाहिए, जितना बल होना चाहिए, वो अलग है। तो अगर हम वैसे ही कंपैरिजन करें ये दोनों व्यक्तित्व को जिस जो स्पोर्ट्स में है, अगर हम वैसे ही उन दो लोगों को कंपेयर करें, एक को सिविल सर्विस में जाना है, एक तो रिसर्च में जाना है, क्या दोनों का व्यक्तित्व एक जैसा होना चाहिए? तो हमको, हम जिस फील्ड के लिए हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं, तो जो फॉर्मेटिव ईयर्स हैं, फॉर्मेटिव ईयर्स मतलब जो निर्माणात्मक जो एज है, उस एज में हमको, हम जिस परीक्षा के लिए, जिस कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, जिस करियर के लिए, जिस जॉब के लिए हम लोग अपने आप को तैयार कर रहे हैं, उस हिसाब से हमको अपना व्यक्तित्व का निर्माण भी करना चाहिए। अगर अपना व्यक्तित्व वैसा निर्माण हो जाता है और जब आप फील्ड में जाएंगे, जैसे मैं सिविल सर्विस की बात करूं, जैसे हम लोग आईएएस में आए थे तो पूरे देश भर से 10 से 15 लाख लोग एग्जाम लिखते हैं और उसमें से फिर प्रीलिम्स के बाद मेंस, मेंस के बाद इंटरव्यू, इंटरव्यू में सिलेक्शन होता है और पूरा मिला के 100-150 लोगों को सिलेक्ट किया जाता है। तो हमको उस 100-150 लोगों में हमको अगर रहना है तो हमारा व्यक्तित्व निर्माण ऐसा होना चाहिए कि अगर मान लीजिए कि 50 ही पोस्ट हैं और मैं कहता हूं कि एक ही पोस्ट है, तो उस एक पोस्ट के लिए हमारा व्यक्तित्व का निर्माण बेस्ट होना चाहिए कि वो यूपीएससी केवल हमको सेलेक्ट करे। तो हमारा काम क्या होना चाहिए जब हम फॉर्मेटिव ईयर्स, खासतौर पर स्कूल और कॉलेज के उस पर्टिकुलर पीरियड में हम हैं, तो हमको यह सोचना चाहिए कि क्या मेरा व्यक्तित्व का निर्माण, मेरा पर्सनैलिटी उस हिसाब से कन्वर्ट हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए हमको? इन जनरल भी जो है आज के तारीख में सबसे इंपॉर्टेंट है कम्युनिकेटिव होना, संवाद की क्षमता बनाए रखना अपने अंदर। आज के तारीख में आप देखेंगे किसी भी फील्ड में, चाहे कोई भी फील्ड आप निकाल के देख लीजिए, आप अगर सिविल सर्विसेज हो या कोई जॉब हो, करियर हो, किसी भी फील्ड के लिए हो, आप यह देखेंगे कि जो एक अबो एवरेज व्यक्ति है, अपना फील्ड की ज्ञान बहुत अच्छे से रखता है, अपना सब्जेक्ट नॉलेज अबो एवरेज है, उसके साथ साथ जिसका कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज दूसरों से बेहतर है, उसका सिलेक्शन हो जाता है, है कि नहीं?
तो हमें हमारा कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज को, हमारे कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज को, हमारी अंदर जो संवाद की क्षमता है उसको हमें बेहतर करना होगा। हमको कॉलेज में पब्लिक स्पीकिंग करना होगा, हमें हमको कॉलेज में elocution, debate, essay writing, painting, art, dance, drama, जितने भी ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं उनको बेहिचक हमें उस मंच का उपयोग कर लेना चाहिए, ताकि हम हमारे अंदर किसी भी तरह का झिझक, कोई भी स्टेज फियर जैसी बात हमारे अंदर बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। ये बात भी नहीं हो पाता। अब आप, आप, आप इंटरव्यूज में चले जाएंगे, कोई भी इंटरव्यू में चले जाएंगे, वहां पे आपको अंदर एंग्जाइटी है, घबराहट है, तो आप अपना सब्जेक्ट नॉलेज बेहतर तरीके से प्रस्तुत ही नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या करना चाहिए? उसके लिए कॉलेज का जो मंच है, कॉलेज का जो प्लेस है, कॉलेज का जो फील्ड है, उसको सबसे बेहतर तरीके से उपयोग करना चाहिए। तो एक तो पर्सनैलिटी, उससे पर्सनैलिटी के अंदर कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन कैपेबिलिटीज के साथ में सब्जेक्ट नॉलेज, सब्जेक्ट नॉलेज के साथ में हम जिस पर्टिकुलर करियर के लिए बात कर रहे हैं, जिस पर्टिकुलर करियर में हम अपने आप को ले जाना चाहते हैं, डालना चाहते हैं, हम वहां जाकर सेलेक्ट होना चाहते हैं, उससे संबंधित जितने आप गुर सीख सकते हैं। मैं तो कहूंगा कि जाके पूछिए। आपको अगर फाइनेंस में जाना है तो जो आज के तारीख में जितने लोग फाइनेंस के क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनसे जाके बात करिए, उनसे पूछिए कि इस पर्टिकुलर फील्ड में ये फील्ड कैसा है, क्या इस फील्ड में अच्छा सैलरी मिलता है, अच्छा करियर है, अपना अच्छा ग्रोथ है, अच्छा रिकग्निशन है। तो हमको जाके पूछना चाहिए जिस फील्ड में जो लोग हैं, हम जिस फील्ड में जाना चाहते हैं, उनसे जाके उनसे टाइम स्पेंड करना चाहिए, उनसे पूछना चाहिए, उनसे बात करना चाहिए और समझ लेना चाहिए कि कल मैं उस पर्टिकुलर फील्ड में जाऊंगा तो मेरा सेटिस्फैक्शन लेवल कैसा रहेगा। इस तरह के कुछ चीजें आप अगर करेंगे तो मैं मानता हूं कि निश्चित ही आप लोग जो फील्ड आप सेलेक्ट कर रहे हैं उस पर्टिकुलर फील्ड में आप निश्चित ही सेलेक्ट होंगे। जितना भी कम, जितना भी बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसको आप पार कर पाएंगे और आप सेलेक्ट निश्चित ही हो, हो पाएंगे। मैं अभी सेक्रेटरी एमएसएमई हूं और इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट देख रहा हूं। आज, आजकल हम लोग सबसे ज़्यादा अगर किसी विषय पर ध्यान दे रहे हैं वो है स्टार्टअप्स, इंक्यूबेशन सेंटर्स। हम नए आइडियाज, नए इनोवेशन को कैसे तब्दील किया जाए, उस आइडिया इनोवेशन को जो है एक स्टार्टअप के रूप में कैसे कन्वर्ट करें और वहां से आपको इनिशियल स्टेजेस से लेकर एक यूनिकॉर्न बनने तक कैसे हम सपोर्ट कर सकते हैं, उस पर हम लोग काम कर रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक नारा दिया है कि 2025 तक हमें 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनना है। 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनना है तो वो कैसे बनेगा, कौन बनाएगा?
तो वो आज का युवा ही उसको बना पाएंगे। तो आपके पास जितने भी आइडियाज है, इनोवेशन है, मैं आप लोगों से इस मंच के माध्यम से अनुरोध करूंगा कि उसको एक स्टार्टअप में कन्वर्ट करिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक डिपार्टमेंट है DPIIT जिसको बोलते हैं, वहां जाके अपने आइडिया को रजिस्टर करिए और रिकॉग्नाइज करा लीजिए। कुछ फ्रेंड्स मिलकर जिसके पास जो, जो, जो मिलकर इस क्षेत्र में काम कर सकते हैं, मिलकर उस आइडिया को तब्दील करते हुए, उसको कन्वर्ट करते हुए, उसको एक बिजनेस मॉडल में डेवलप करने के लिए जो जो प्रयास हो सकते हैं उसमें करने का प्रयास करिए। और मैं मानता हूं कि आज के युवा में इतना अपार आइडिया, आइडियाज और इनोवेशन की शक्ति है, तो उसमें हम देख रहे हैं कि आज के ज़माने में केवल चार साल में ज़ीरो से लेकर यूनिकॉर्न यानी कि वन थाउजेंड <clears throat> यानी कि सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ का एक कंपनी में एक यूनिकॉर्न में कन्वर्ट होते जा रहा है। तो केवल चार साल में आइडिया जो है उस पर्टिकुलर लेवल तक अगर आज पहुंच पा रहा है तो उसका रीजन यही है कि आज इतना मार्केट इतना इनोवेशन को एक्सेप्ट कर रहा है और स्वागत कर रहा है। तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि जिस किसी के पास आइडिया से इनोवेशन है तो कॉलेज लेवल से ही इस चीज़ को स्टार्ट करें, तो आप निश्चित ही अपने गोल्स तक पहुंचेंगे। मुझे बुलाया, ये समय दिया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। जय हिंद।
हेलो जी बिल्कुल। देखिए जाहिर सी बात है सर, आपने जो भी बातें बताई वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहने वाली हैं सभी की लाइफ में, क्योंकि हम सभी देख रहे हैं जिस तरीके से रोज़गार बढ़ रहा है और ये एक बहुत ही एक्टिव फील्ड है। तो सर बहुत बहुत धन्यवाद। मैं दो मिनट चाहूँगी आप यहीं पर रुके, मैं आमंत्रित करूँगी हमारे रेसिडेंट एडिटर Madhya Pradesh संदीप भमरकर सर को और रेसिडेंट एडिटर Chhattisgarh आशीष तिवारी सर को कि यहाँ पर वो मोमेंटो से जो हैं पी Narahari सर का जो है वो सम्मान करें।
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you,
और सर बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय निकालने के लिए यहाँ पर आप आए और आपने स्टूडेंट्स को इतने अच्छी तरीके से गाइड किया।
thank you,
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
thank you, thank you.